नमस्कार, नौ वर्ष मंगलमय हो। UPYoddha लगातार जीत के पथ पे अग्रसर और उनके 8वीं जीत के साथ DabangDelhi की Pro Kabaddi Season 6 की यात्रा समाप्त हुई। DabangDelhi के डिफेंस ने सीजन 6 का अपने सबसे खराब प्रदर्शन दिखाते हुए सिर्फ 4 टैकल पॉइंट स्कोर किए। अगर गुजरात फॉर्चूनजायंट्स में एक्सपीरियंस प्लेयर्स की कमी थी तो DabangDelhi में जोगिंदर नरवाल, रविंदर पहल, विशाल माने जैसे धुरंधर खिलाड़ी थे, पर निराशा हाथ लगी। DabangDelhi ने अपने होम लीग में बेहतरीन खेल दिखाया था, पर इतने क्रूशियल मैच में टीम बिखर गई। आपको क्या लगता है वजह क्या रही? कमेंट्स में लिखें। रिशांक देवाडिगा ने रेड की शुरुआत बोनस के साथ की, वहीं मिराज शेख खाली हाथ वापस लौटे और सचिन ने बेहतरीन परस्यूट करते हुए मिराज शेख को बेंच पे भेजा। Chandran Ranjeet ने DabangDelhi के लिए पहला पॉइंट स्कोर किया दूसरे मिनट में। पहले हाफ में खेल का टर्निंग पॉइंट रहा प्रशांत कुमार राय की द्वारा 3 पॉइंट सुपर रेड और UPYoddha ने पहला ऑल आउट इन्फ्लिक्ट किया, वो भी 4 मिनट के अंदर। UPYoddha ने 10 अंकों की बढ़त बनाई और हाफ टाइम आते आते बढ़त बढ़ के 14 अंकों की हो गई। DabangDelhi ने दूसरे हाफ में वापसी की कोशिश की और पवन काडियान ने अपने लगातार 2 रेड्स में नितेश कुमार और नरेंद्र को स्टेप डाउन करवाया और UPYoddha के खेमे में सिर्फ 3 खिलाड़ी मैट पे बचे थे। 23वें मिनट में नवीन रेड पे आए और सब्स्टिट्यूट के रूप में आए अमित ने बेहतरीन सुपर टैकल करते हुए उन्हें बेंच पे भेजा, पर DabangDelhi 26वें मिनट में पहला ऑल आउट करने में कामयाब रहे और स्कोर अंतर घट के 10 पे आया। सेकेंड हाफ का मोमेंट ऑफ the match रहा 28वें मिनट में प्रशांत कुमार राय के द्वारा 5 पॉइंट सुपर रेड और UPYoddha ने 30वें मिनट में दूसरा ऑल आउट इन्फ्लिक्ट किया, जो कि DabangDelhi की ताबूत में आखिरी कील साबित हुई। DabangDelhi ने आखिरी के 10 मिनट में 10 पॉइंट स्कोर किया और UPYoddha ने सिर्फ 4, लेकिन योद्धा की शुरुआती बड़ी बढ़त के आगे दबंगों की एक नहीं चली और 45-33 के final score के साथ UPYoddha ने सेकंड क्वालिफायर में अपना स्थान सुनिश्चित किया, जहां योद्धा भिड़ेंगे जायंट्स से। प्रशांत कुमार राय अपने महत्वपूर्ण 13 रेड पॉइंट्स के साथ 15 रेड अटेम्प्ट्स में वैल्यूएबल साबित हुए और ईशांक देवाडिगा ने उनका साथ दिया 8 अंकों के साथ 15 रेड अटेम्प्ट्स में। वहीं डिफेंस में नितेश कुमार और जीवा कुमार की जोड़ी ने एक बार फिर बेहतरीन खेल दिखाते हुए 3-3 अंक अर्जित किए। अटैक में running hand touch, hand touch, bonus मुख्य स्किल्स रहे। वहीं डिफेंस में एंकल होल्ड, थाई होल्ड और डैश। सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन प्रेस कीजिए और नए वीडियोस अपलोड नोटिफिकेशन के लिए बेल प्रेस कीजिए।